ट्रेडर्स एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है तो इसको हम शॉर्ट करने वाले हैं समवेयर अराउंड, ये लेवल ठीक रहेगा 922 के आसपास। टारगेट एंड स्टॉप लॉस की अगर हम बात करें, आएगा स्मूथली नीचे आएगा, बैक टू बैक ऐसा रैली किया हुआ है मार्केट ने विदाउट रिट्रेसमेंट। सो शॉर्ट किया हमने almost 922, this is the level. Proper उसने देखो पूरा रिजेक्शन बनाया हुआ है। यहाँ पर डिस्कस करते हैं हम लोग एंड में। <clears throat> एक वेज पैटर्न का उसने ब्रेकडाउन भी दिया हुआ है, मल्टीपल रीजंस हैं। टारगेट हम लोग ट्रेडर्स देखिए ये वाला लगाएंगे समवेयर अराउंड 833 का टारगेट मुझे दिख रहा है यहाँ पर, ये बॉटम का, क्योंकि ये सपोर्ट जोन की तरह एक्ट कर सकता है। यहाँ पर रिजेक्शन आया था मार्केट का, तो यही हम टारगेट लगाएंगे। उसके अगेंस्ट में पहले काम करते हैं, नीचे आ जाएगा हो सकता है ये क्विकली, तो 833 का टारगेट लगा देते हैं। ये एग्जिट लिमिट 833, ये हमने अपना टारगेट लगा दिया है। स्टॉप लॉस अगर हम बात करें तो स्टॉप लॉस एक्चुअली ऊपर में थोड़ा बहुत गैप है, so what we will do somewhere around 39,010 20 के आसपास लगा देते हैं अपना स्टॉप लॉस। ये 39,000, क्योंकि अगर वो हिट कर देगा तो probability will be very high. एक काम करते हैं 39,007 कर देते हैं, चलो 39,007 will be our stop loss. ये एग्जिट SLM 39,007, ये हमने अपना स्टॉप लॉस भी लगा दिया है। ये 39,007 का स्टॉप लॉस, 38,833 का टारगेट, ऑलमोस्ट 4,000 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। स्टे ट्यून्ड ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ नेक्स्ट मूवी कैसे करता है। 15,000 14,000 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है, स्मूथली मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है। Traders look at the daily chart, यहाँ पर आप देखिए back to back back to back rally, आज गैप अप ओपन हुआ है। क्या मार्केट मेकर्स को प्रॉफिट बुक नहीं करना है क्या एक रेजिस्टेंस रिजेक्शन जोन के आसपास आते हुए? देखिए यहाँ पर भी मैंने डिस्कस किया था आपके साथ, probability was very much high कि नीचे आ सकता है। अब लगातार दो दिन और आज तो गैप अप ओपन हुआ है, तो एक अच्छे मौके पे ऊपर अगर शॉर्ट करने का मौका मिलता है तो why not we have to short. ठीक है, जनरली सिर्फ ऐसा सोच नहीं रखनी कि बहुत ऊपर आ गया बहुत ऊपर आ गया आप शॉर्ट करो शॉर्ट करो, नहीं, प्रॉपर लेवल्स के नियर बाय हमको शॉर्ट करना चाहिए। 618 लेवल के बाद उसने ब्रेक तो किया है, 618 लेवल के बाद थोड़ा रिट्रेसमेंट तो चाहिए, ऐसा थोड़ी ना कि मार्केट ऐसा चलते ही रहेगा back to back back to back. I hope you understanding the point कि लॉजिकल वे से अगर हम शॉर्ट करें तो that is valid. सिर्फ ये नहीं सोचना है कि हाँ मार्केट बहुत ऊपर आ गया है बहुत ऊपर आ गया है, यहाँ पर बेचो बेचो बेचो, वैसा थिंकिंग नहीं है मेरा। यहाँ पर प्रॉपरली उसने वेज पैटर्न को ब्रेक डाउन दिया, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये 1 मिनट के चार्ट के ऊपर ये सब हटा देते हैं। देखिए This was ideally, यहाँ पर मेरा ये लेवल्स के ऊपर ब्रेकडाउन था। This was the breakdown candle. यहाँ पर देखिए उसने एक वेट पैटर्न बनाया हुआ है, ये इसको प्रॉपरली बना देते हैं। सी ये बन रहा है अपना नैरो रेंज, यहाँ पर क्लियरली ब्रेकडाउन, रिजेक्शन फेस कर रहा है कंटिन्यूस ये लेवल्स के ऊपर, ये रिजेक्शन, यहाँ से भी मार्केट नीचे आने की कोशिश कर रहा है। तो मल्टीपल रीजंस के हिसाब से हमने शॉर्ट किया हुआ है, रैंडमली शॉर्ट नहीं किया कि बस हाँ गिर रहा है मार्केट शॉर्ट करो शॉर्ट करो, नहीं। थिंकिंग इज क्लियर कि मार्केट एक रिट्रेसमेंट का ड्यू है। छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर उसने वेज पैटर्न का ब्रेकडाउन दिया है, ये लेवल्स के ऊपर भी ब्रेकडाउन हुआ आया हुआ है। तो मल्टी कंफर्मेशंस के हिसाब से इसको आइडली इसका ड्यू बनता है नीचे आना। सो लेट्स सी कि क्या थिंकिंग सही है या गलत है। हम प्रॉपरली रुके हुए अपने टारगेट एंड स्टॉप लॉस के साथ। मैं आपको अपडेट करता हूँ। करंटली सेवन थाउजेंड के आसपास, सिक्स थाउजेंड के आसपास अपना प्रॉफिट चल रहा है। स्मूथली फॉल ऑलमोस्ट नाइनटीन थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। आई थिंक इसने लो भी लगाया है एट सिक्सटी टू का, टारगेट है अपना एट थर्टी थ्री ये लेवल्स का। लेट्स सी, वेट करते हैं कितना टाइम लगाता है यहाँ पर नीचे आने में। आई थिंक nifty भी यहाँ से फॉल करने की कोशिश कर रहा है। nifty पहले अपसाइड मोमेंटम दिखा रहा था, अभी nifty में भी थोड़ा सा अपसाइड से नीचे की तरफ मोमेंटम आया हुआ है। लेट्स सी कि ये कंटिन्यू करता है कि नहीं करता है। ये वेट करते हैं ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ नेक्स्ट मूवी कैसे करता है। ट्रेडर्स ऑलमोस्ट सेवेंटी के आसपास आया हुआ है। यहाँ पर देखिए बहुत बार हैमर करने की कोशिश कर रहा है इसी लेवल्स के आसपास, यहाँ हैमर किया, यहाँ हैमर किया, अब जाके उसने ब्रेक किया हुआ है, बट स्टिल इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंटली उसने इतना हैमर नहीं किया हुआ है। यही लेवल से बाबा मार्केट ऊपर आने की कोशिश कर रहा है ये लेवल्स के ऊपर, तो इसको ब्रेक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ब्रेक नहीं करता है तो आई थिंक फिर वो क्विकली ये लेवल्स के ऊपर ब्रेकआउट दे सकता है। यहाँ पर देखिए उसने एक ट्रेंड लाइन अगर मैं आपको बना के बता दूँ, देखिए ये लेवल्स पे इसको डार्क भी कर देते हैं, तो हो सकता है कि यहाँ पर वो ब्रेकआउट नहीं दे दे, तो इसको हैमर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये लेवल्स के ऊपर। सो, देखते हैं, वेट करते हैं। ऑलमोस्ट सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सेवन के आसपास तो ये चल रहा है। सेवेंटी को ब्रेक करना चाहिए अच्छे वॉल्यूम्स के साथ, तो वो क्विकली अपना टारगेट लाइक दो मिनट के अंदर दे देगा, क्योंकि वहाँ पर वो होल्ड करने की कोशिश कर रहा है बार बार। bank nifty ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। स्टे ट्यून्ड ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। Target and stop loss are intact. Forty four, forty eight I think इसने अभी लो भी लगाया है फोर्टी थ्री के आसपास का। यहाँ पर ब्रेकआउट दिया उसने, वहीं पे देखो ट्रैप करते हुए नीचे की तरफ आया हुआ है वो। वेट करते हैं, थर्टी थ्री का टारगेट है अपना, प्रोबेबिलिटी है बहुत ज़्यादा हाई है कि ये लेवल्स के ऊपर वो आ जाएगा। वेट करते हैं ट्रेडर्स, पेशेंस टेस्ट हो रहा है, कोई इशू की बात नहीं, we will wait for our target. Traders देखिए ये लेवल्स के ऊपर अपना ट्वेंटी फाइव क्वांटिटी लेके गया है एंड, uh, मैंने यहाँ पर ट्राई किया तो वो तो चलो ठीक है, कोई इशू की बात नहीं। थर्टी सिक्स के आसपास आया है, सिर्फ और सिर्फ मेरा ट्वेंटी फाइव क्वांटिटी लेके गया वो, बाकी का अभी भी पेंडिंग है।
So what to do actually है वो बॉटम लेवल एंड बहुत ज़्यादा नियर बाय है, वो सपोर्ट लेवल्स के नियर बाय है। वेट करते हैं, वेट करते हैं। टारगेट तो अचीव किया है उसने 51 53, देखिए वही लेवल है उसका। एक काम करते हैं, what we will do now, अपने कॉस्ट पे लगा देते हैं स्टॉप लॉस। ये इसको मॉडिफाई करते हुए अपना कॉस्ट क्या है, कॉस्ट है अपना 38,000, ये 38,920, ठीक है जी। यहाँ पर हमने मॉडिफाई कर दिया। अब बैठे हुए हम लोग अपने टारगेट के लिए, और उसने सिर्फ 25 क्वांटिटी यहाँ पर लिया हुआ है, बाकी का स्टिल पेंडिंग है अभी भी 400 क्वांटिटी। नहीं बीट होता है तो भी हम ज़ीरो रुपीज़ कमा के लगभग समझो हम निकलेंगे इसमें से। रिस्क अपना यहाँ पर हमने ज़ीरो कर दिया है। थर्टी फोर, थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। Probability is very much high कि वो हिट कर देगा, कभी कभार करता है ऐसा कि आप थोड़ा सा पैनिक होके निकल जाओ। देखो ये 35 के आसपास आया हुआ है, 33 पे अपना ही ऑर्डर है। वेट करते हैं, वेट करते हैं। ओके, फाइनली अपना यहाँ पर टारगेट अचीव हो चुका है। इसको कर देंगे हम कैंसिल। सो बुक किया हमने 37,480। क्वांटिटी अब मैं फोर, फोर ट्वेंटी फाइव के आसपास ले रहा हूँ, क्योंकि मंडे एंड ट्यूसडे को मैंने ब्रेक लिया, तो थोड़ा सा पिकअप के लिए 425। कल से मैं 500 क्वांटिटी में काम करने वाला हूँ। मंडे एंड ट्यूसडे को वीडियो नहीं है, मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर एडवांस में आपको डिस्कस कर लिया था। मंडे को मैंने ट्रेड चेक किया, बहुत अच्छे से चला। टेलीग्राम चैनल पर नहीं हो तो ज्वाइन कर लीजिए। ट्यूसडे वाला ट्रेड छोटा सा आर आर रेशो, मतलब आर आर रेशो तो अच्छा था, रिस्क छोटी सी थी उसमें, बट उसमें अपना स्टॉप लॉस हिट हो चुका है। तो कभी प्रॉफिट कभी लॉस चलते रहता है, कोई इशू की बात नहीं है अपना। सो बुक किया हमने 37,480। सेटअप हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। एक साइकोलॉजिकल की रिट्रेसमेंट आना बाकी है, दूसरा यहाँ पर अपना वेज पैटर्न बना, वहां पर उसने ब्रेकडाउन दिया है, तीसरा यहाँ पर क्लियरली एक ब्रेकडाउन बनते हुए रिजेक्शन जोन से वो नीचे आने की कोशिश कर रहा है। हाँ, यहाँ पर चौथा आप ये भी कंसीडर कर सकते हो जो कमेंट सेक्शन में आएगा, जो मैं अब नोटिस कर रहा हूँ, ज़्यादा मैं उसको नोटिस नहीं करता हूँ आजकल, वो है अपना हेड एंड शोल्डर पैटर्न। ये लेफ्ट, ये हेड एंड ये राइट शोल्डर, उसको मैंने इतना ज़्यादा कंसीडर नहीं, ना ही मैंने उसको इतना इतना इंपॉर्टेंस दिया था। I hope you understood the point. So that was logic behind today's trade. Video अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना। Thanks for watching, will see in the next video.